Welcome to new lesson. आज के लेसन में मैं आपसे बहुत ही छोटी सी चीज डिस्कस करना चाहता हूं, बहुत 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 ज्यादा इंपॉर्टेंट ये चीज है। अब देखो हुआ क्या था कि काफी टाइम पहले, कुछ, uh, if I am not wrong 5 से 6 महीने पहले एक, uh, मेल आई थी गूगल से सबके पास, राइट। मेल क्या थी कि जो गूगल के रिप्रेजेंटेटिव थे, जो Google Ads के रिप्रेजेंटेटिव थे, they were asking for, uh, some access कि भाई, uh, परमिशन बेसिकली वो आस्क कर रहे थे, जिससे कि होता क्या कि वो जो सारे चेंजेस वो खुद ही इंप्लीमेंट कर सकते थे। मतलब अगर आपके अकाउंट में कोई चेंज करना है तो गूगल का रिप्रेजेंटेटिव खुद वो चेंज इंप्लीमेंट कर देगा। अब ये बड़ी ड्रास्टिक चीज थी, क्योंकि इससे होता क्या कि सारा जो कंट्रोल है एक तरीके से वो गूगल के पास वापस जा रहा था और गूगल सारे चेंजेस खुद कर देता। इसके अलावा अगर आप ध्यान से देखोगे, अगर आप यहाँ सेटिंग्स में जाओगे, अब देखो यहाँ पे होता क्या है, आप देख रहे हैं यहाँ पे एक रिकमेंडेशंस करके चीज है। जब आप इस रिकमेंडेशन के अंदर जाओगे तो गूगल आपको कुछ रिकमेंडेशंस देता है कि भैया अकाउंट में ये इंप्रूवमेंट कर लो, अकाउंट में ये इंप्रूवमेंट कर लो, ये कीवर्ड ऐड कर लो, ये कीवर्ड, अ, हटा दो, है ना, ऐसे कुछ सजेशंस देता है। और यहाँ पे दो ऑप्शन देता है, एक एक्सेप्ट करने का, एक रिजेक्ट करने का। आप चाहो तो चेंज को एक्सेप्ट कर सकते हो या आप चाहो तो चेंज को रिजेक्ट कर सकते हो। अब एक बात हमेशा ध्यान रखना, कभी भी गूगल के रिकमेंडेशंस आंख बंद करके एक्सेप्ट नहीं करने। मैं दोबारा रिपीट कर रहा हूं, कभी भी गूगल की रिकमेंडेशंस आंख बंद करके रिपोर्ट नहीं करने, मतलब एक्सेप्ट नहीं करने। Believe me on this, Google Ads के जो सपोर्ट एग्जीक्यूटिव्स हैं, जो सपोर्ट में हैं, उन्हें चीजें ज्यादा नहीं पता, उन्हें बड़ी ऊपर ऊपर से चीजें पता हैं। वो बेसिकली जेनेरिक चीजें बताते हैं। वो आपको बता देंगे कि ब्रॉड मैच पे एड रन करो, you know, बड़ी जेनेरिक चीजें बताते हैं। तो हमेशा एक्सेप्ट नहीं करना, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। आप रिकमेंडेशन देखो, जो रिकमेंडेशन सही लग रही है उसे एक्सेप्ट करो। दूसरी चीज, आप जब भी यहां सेटिंग्स में जाओगे, ठीक है, और यहां जाओगे अकाउंट सेटिंग्स में और थोड़ा सा नीचे आओगे तो देखो आपके पास एक यहां पे चीज होगी, अभी देखो दिखेगी, अ, अकाउंट स्टेटस, देखो tracking, auto tagging, messages, call reporting, inventory, ad suggestions, ad suggestions है, इसे क्लिक करो। ये बाय डिफॉल्ट देखो क्या है, automatically apply ad suggestions after 14 days.
तो सर्च नेटवर्क पे अगर आप 14 दिन तक कोई एक्शन नहीं लोगे तो गूगल सारे सजेशंस को ऑटोमेटिकली अप्लाई कर देगा। This is very important. Automatically search network के लिए गूगल अप्लाई कर देगा। अब होगा क्या कि बड़े सारे बेकार रिकमेंडेशंस, ऐसे रिकमेंडेशंस जिससे आपके पैसे ज्यादा खर्च होंगे, वो भी गूगल अप्लाई कर देगा और अल्टीमेटली आपको लॉस होगा। तो ऐसा कभी नहीं करना। मेक श्योर कि आप हमेशा ये चेक करके रखो, don't automatically apply ad suggestions. देखो इसको गूगल कह रहा है नॉट रिकमेंडेड, बट आपके लिए रिकमेंडेड है। गूगल की बात नहीं सुननी यहाँ पे। अगर आप इसे सेलेक्ट नहीं करोगे तो आपको बहुत लॉस होगा भैया। तो मेक श्योर कि हमेशा don't automatically apply ad suggestions रखो और यहां से इसको कर दो सेव। हमेशा यही करना है, ठीक है। और यहाँ पे रिकमेंडेशंस जो पढ़ो उसे पढ़ के ही अप्लाई करो, बिना पढ़े कभी भी अप्लाई मत करो, बहुत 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 ज्यादा जरूरी है, ठीक है जी। तो ये बहुत ही छोटी सी वीडियो थी बट बहुत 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 ज्यादा जरूरी। Thank you so much for watching this video.